Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to Logic Pathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे 23 और 24 July 2023 के important current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, इस video का जो pdf है वो आप लोगों को हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। टेलीग्राम पर आप डायरेक्टली भी सर्च कर सकते हैं फ्रेंड्स Logic Pathshala 16। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। Do what is right, not what is easy. हमेशा देखिए लाइफ में सही काम करें, ये नहीं कि कोई काम इजी हो तो आप सोचें कि वही सही है, ज़रूरी ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स। इसलिए कई बार ऐसा होता है कि जो सही रास्ता होता है उसमें मुश्किलें बहुत होती हैं, लेकिन हाँ आप ये कह सकते हैं कि अगर आप उस रास्ते को चूज़ करके मुश्किलों से आगे बढ़ेंगे तो सक्सेस आपको मिलेगी और वो सक्सेस आपकी लाइफ टाइम रहेगी, ठीक है, परमानेंट सक्सेस आपको मिलेगी। तो कोशिश करें फ्रेंड्स हमेशा अपने लाइफ में सही रास्ते को ही चूज़ करें। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं इम्पॉर्टेंट डे से। तो एक इम्पॉर्टेंट डे है जो कि है नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे। ये दिन कब मनाते हैं? 23 जुलाई को मनाया जाता है नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे। 23 जुलाई को क्या हुआ था देखिए, तो 23 July 1927 को देश में सबसे पहला रेडियो ब्रॉडकास्ट हुआ था। रेडियो ब्रॉडकास्ट एक कंपनी थी, निसी कंपनी के तहत बॉम्बे स्टेशन से देखिए जो है प्रसारित हुआ था। तो इसी को ही इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी कहा। तो इसी उपलक्ष्य में इसलिए 23 July को मनाया जाता है ब्रॉडकास्टिंग डे। 8 जून 1936 the Indian broadcasting service, इसे क्या कहा जाने लगा बाद में? ऑल इंडिया रेडियो इसको कहा जाने लगा, ठीक है। लेकिन सबसे पहले रेडियो ब्रॉडकास्ट 23 जुलाई को हुआ था, इसलिए नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे भी 23 जुलाई को मनाया जाता है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन क्या कहता है देखिए, India and which country have sign an MOU on cooperation in renewable energy and another one for economic development project. Bharat और किस देश ने देखिए नवीकरणीय ऊर्जा में सहयोग और आर्थिक विकास परियोजना के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो ये एमओयू जो साइन हुआ है ना रिन्यूएबल एनर्जी को लेके, ये हुआ है इंडिया और श्रीलंका के बीच। इस साल देखिए दोनों देश जो हैं अपने सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो दोनों कंट्रीज़ के डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं उनके 75 साल पूरे हो गए हैं, तो उसी को सेलिब्रेट कर रही हैं दोनों कंट्री। श्रीलंका की बात करते हैं तो इसकी लेजिस्लेटिव कैपिटल है श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे और एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल कैपिटल है यहाँ की कोलंबो। श्रीलंका की करेंसी जो है वो है श्रीलंकन रूपी। प्रेसिडेंट है रानिल विक्रमासिंघे और प्राइम मिनिस्टर है यहाँ के दिनेश गुणवर्धने।
कुछ और बात करें इंडिया के एमओयू जो अदर कंट्रीज़ के साथ में साइन हुए, देखिए इनसे रिवीजन हो जाएगा हमारा। इंडिया और सिंगापुर ने एमओयू साइन किया था पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में सहयोग के लिए। इसके अलावा यूनियन गवर्नमेंट ने एमओयू साइन किया था तंजानिया के साथ मिलकर to set up IIT Madras campus. Next friends याद रखेंगे इसराइल ने आईआईटी मद्रास के साथ में टाई अप किया to set up water technology centre. तो वाटर टेक्नोलॉजी सेंटर को सेट करने के लिए ही ये टाई अप किया गया। इसके अलावा इंडिया ने एक एमओयू साइन किया इसराइल के साथ on industrial R and D cooperation. तो ये अभी रिसेंट हुए हैं सभी एमओयू साइन इंडिया गवर्नमेंट के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है which country has recently applied to join the BRICS bank with an amount of 1.5 billion dollar. हाल ही में किस देश ने 1.5 बिलियन डॉलर की राशि के साथ ब्रिक्स बैंक में शामिल होने के लिए आवेदन किया है? अभी इन्होंने सिर्फ देखिए अप्लाई किया है, कंट्री भी ज्वाइन नहीं हुई है। तो किस कंट्री ने अप्लाई किया है? तो आंसर होगा अल्जीरिया ने जो है अभी रिसेंट अप्लाई किया है। अल्जीरिया जो है वो नई इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ खोलने के लिए ब्रिक्स में उन्होंने शामिल होने की मांग की है। अगर ब्रिक्स ग्रुप की बात करते हैं तो अभी इसमें पांच नेशन हैं, ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। अल्जीरिया की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं अफ्रीका कॉन्टिनेंट में अल्जीरिया की लोकेशन। यहाँ से देखिए प्राइम मेरिडियन और जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है ये पास हो रही है। कैपिटल है इसकी अल्जीरियस, करेंसी है अल्जीरियन दिनार। अगला क्वेश्चन है according to the report of which organisation about 1.5 million people die in road accidents every year in India, which contribute to 11% of the total number of such deaths globally. किस संगठन की रिपोर्ट के अनुसार ये कहा गया है कि भारत में हर साल लगभग 15 लाख लोग जो हैं वो सड़क दुर्घटना से मरते हैं। तो ये रिपोर्ट जो पेश की है वो किसने की है? फिकी ईवाई के द्वारा जो है इस रिपोर्ट को पेश किया गया है, जिसके अकॉर्डिंग ऐसा कहा गया है ग्लोबली लेवल पे बात करें तो रोड एक्सीडेंट्स में, अगर रोड एक्सीडेंट्स की बात करें तो जो रोड ट्रैफिक इंजरी होती है उसके कारण हर 24 सेकंड में कम से कम एक जो है वो जान चली जाती है, ये इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कहा गया है। और अगर रोड एक्सीडेंट्स में बात करें तो रोड एक्सीडेंट में मृत्यु के मामले में भारत जो आता है वो पहले नंबर पे आता है। ओके, और लगभग भारत में 1.5 मिलियन जानें जाती हैं हर एक साल। और ये किस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये कहा गया है? ये कहा गया है फिकी ई वाई रिपोर्ट के अकॉर्डिंग।
अगला क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है देखिए, who has inaugurated the first global food regulator summit 2023? तो पहला जो वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन 2023 से इसका उद्घाटन किसने किया है? तो इसका उद्घाटन किया है डॉक्टर मनसुख मांडविया ने। इनके पास में कौन सी मिनिस्ट्री है? तो याद रखेंगे health and family welfare ministry है इनके पास में, और इन्होंने ही इसके पहला जो ये समिट हुआ है देखिए इसका उद्घाटन किया है। इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है फूड सेफ्टी सिस्टम्स को बढ़ाने पे जो रेगुलेटर्स हैं, जो भी नियामक हैं, उनके लिए एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म को क्रिएट करना, यही इसका मेन उद्देश्य है। मनसुख मांडविया जी से बात करते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ की। तो देखिए अभी इन्होंने इनॉग्रेट किया था एफ ए आई एनुअल सेमिनार जो कि हुआ था न्यू दिल्ली में। इसके अलावा मनसुख मांडविया जी ने आयुर्वेदा आहार का जो नया लोगो है इसे लॉन्च किया। मनसुख मांडविया जी ने ही रक्तदान अमृत महोत्सव को लॉन्च किया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो गई इनसे रिलेटेड। चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, who will inaugurate the unique festival of libraries 2023, a two day event जो कि 5 से 6 अगस्त को होगा प्रगति मैदान नई दिल्ली में। तो फेस्टिवल ऑफ लाइब्रेरीज़ का उद्घाटन कौन करेगा? तो इसका उद्घाटन करेंगी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू। ये फेस्टिवल जो है इसे ऑर्गेनाइज़ किया जाएगा यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा, और इस फेस्टिवल में देखिए फोकस किया जाएगा बोथ फिजिकल और डिजिटल लाइब्रेरीज़। तो इनके प्रमोशन पर जो है या इनके प्रचार पर पूरा तरह से केंद्र, पूरी तरीके से फोकस किया जाएगा इस फेस्टिवल में। द्रौपदी मुर्मू जी की बात करते हैं, आप सभी जानते हैं कि इंडिया की ये जो है पहली ट्राइबल प्रेसिडेंट है, और अभी देखिए द्रौपदी मुर्मू जी ने सेकंड इंडियन राइस कांग्रेस जो हुआ था इसे इनॉग्रेट किया। Next friend, president Draupadi Murmu जो है इन्होंने इनॉग्रेट किया development of Srisailam temple. Next friends, women जो वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं उनके लिए एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया था जिससे नाम किया दिया था हर स्टार्ट। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने इनॉग्रेट किया परम कामरूप सुपर कंप्यूटर फैसिलिटी को। नेक्स्ट याद रखेंगे फ्रेंड्स, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जो हैं उन्होंने eighth eighteenth national jamboree of the Bharat scout and guides इसे इनॉग्रेट किया, और कहाँ पे इसे इनॉग्रेट किया इन्होंने? राजस्थान में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने संविधान उद्यान को इनॉग्रेट किया था राजस्थान के राजभवन में। तो ये हमारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो गई प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी से रिलेटेड।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या है देखिए, finance minister Nirmala Sitharaman has recently inaugurated a new GST Bhavan in which state. तो जो फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमण जी, उन्होंने किस राज्य में एक नए जीएसटी भवन का उद्घाटन किया है? तो इसका उद्घाटन किया है त्रिपुरा स्टेट में। त्रिपुरा की जो कैपिटल है अगरतला, वहाँ पे जो है नया जो ये जीएसटी भवन है इसका उद्घाटन फ्रेंड्स किया गया है। क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से ये भी बन सकता था कि त्रिपुरा में जो नया जीएसटी भवन है इसको इनॉग्रेट किसके द्वारा किया गया, ठीक है, ऐसे भी याद रखिएगा इस क्वेश्चन को। ये जो प्रोजेक्ट साइट है ये अगरतला के मंत्री बारी रोड पर स्थित है और जितने भी टैक्स पेयर्स होंगे वो यहाँ पर तो एक तरीके से क्विक और इजी एक्सेस उनको मिल जाएगा सभी टैक्स पेयर्स के लिए। Next question, which state government launched interest free crop loan up to rupees one lakh? किस राज्य सरकार ने एक लाख रुपए तक ब्याज मुफ्त फसल ऋण को शुरू किया है? तो एक लाख रुपए तक का मतलब आपको जो है फसल पे जो लोन है ना वो एक लाख रुपए तक के आप पे कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा। तो ये शुरू किया है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। और उड़ीसा के जो चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक, उन्होंने डिसाइड किया है कि जब आप एक लाख से ऊपर तीन लाख तक का अगर लोन लेते हैं तो उस पर आपको सिर्फ टू परसेंट का जो है वो इंटरेस्ट आपसे लिया जाएगा। एक लाख तक तो कोई भी इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा। ये फैसला लिया है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। उड़ीसा की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो उड़ीसा की स्टेबलाइजमेंट हुई फर्स्ट अप्रैल 1936 को। कैपिटल है भुवनेश्वर, चीफ मिनिस्टर है नवीन पटनायक, गवर्नर है गणेशी लाल। लोकसभा सीटें हैं 21, राज्यसभा सीटें हैं 10 और असेंबली सीटें 147। जो उड़ीसा में सन टेम्पल है इसे ब्लैक पगोडा टेम्पल के नाम से भी जानते हैं और ये हेरिटेज साइट्स में इंक्लूड है। यहाँ की मेजर लेक है चिल्का लेक, जो कि लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक है इंडिया की, इसे लगून लेक के नाम से भी जानते हैं। अब बात करते हैं उड़ीसा से कुछ current affairs की। तो देखिए अभी रिसेंट उड़ीसा में राजा जो कि एक कल्च-, एग्रीकल्चर फेस्टिवल है ये सेलिब्रेट किया गया। उड़ीसा की सरकार ने अम्मा पोखरी योजना को यहाँ पे स्टार्ट किया। नेक्स्ट याद रखेंगे उड़ीसा गवर्नमेंट ने अप्रूव किया कि जो कोई लैंग्वेज है उसे एट्थ शेड्यूल में इंक्लूड किया जाए। उड़ीसा गवर्नमेंट ने मो घर नाम से एक क्रेडिट लिंक्ड हाउसिंग स्कीम शुरू करी जो रूरल पुअर हैं उनके लिए इसे शुरू किया गया था। इसके अलावा धनु यात्रा ये कहाँ पे स्टार्ट हुई, तो ये उड़ीसा में शुरू की गई। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है फ्रेंड्स उड़ीसा से रिलेटेड।
चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब बढ़ते हैं। Which of the following state government develop 351 Nagar Vatika in 14 cities? तो किस राज्य सरकार ने 14 शहरों में 351 नगर वाटिका जो है विकसित की हैं? तो ये नगर वाटिका जो विकसित की हैं ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा की गई हैं। जो डेंसली पॉपुलेटेड एरिया हैं, देखिए जो शहर हैं, नगर वाटिका को वहाँ पे डेवलप किया जाएगा on a minimum area of one hectare, मतलब एक मिनिमम एरिया तो एक हेक्टेयर होगा, लेकिन मैक्सिमम ये दस हेक्टेयर तक इसको डेवलप किया जा सकता है। ऑल्सो स्टेट गवर्नमेंट ने नंदन वन को भी क्रिएट करने की बात कही है सेवरल सिटीज़ में। ये जो फॉरेस्ट होंगे इनमें देखिए स्पेस होगा for yoga, trekking, bird watching, photography, forest bathing, इन सभी के लिए एक स्पेशली जो है अलग से स्पेस को भी यहाँ पे दिया जाएगा इन नंदन वन या इन फॉरेस्ट में। उत्तर प्रदेश से बात करते हैं फ्रेंड्स, तो अभी आपको याद होगा उत्तर प्रदेश से कि एनिमल्स को प्रोटेक्ट, एनिमल्स को क्रॉप, जो क्रॉप है उनको एनिमल्स से प्रोटेक्ट करने के लिए मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना ये यहाँ पे स्टार्ट की गई। इंडिया का जो पहला वैदिक थीम पार्क है ये कहाँ पे हुआ? उत्तर प्रदेश के नोएडा में इसको अनवील किया गया। नेक्स्ट आते देखेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस डिपार्टमेंट ने लॉन्च किया था ऑपरेशन कन्विक्शन। इसके अलावा फ्रेंड्स नेक्स्ट उत्तर प्रदेश जो है वो पहला मोटो जीपी इवेंट ये होगा सितंबर में, इसे होस्ट करने वाला है। उत्तर प्रदेश की सरकार ने जो प्रिजन्स हैं उनको रिफॉर्म होम या सुधार गृह का नाम दिया। उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने Nand Baba milk mission scheme शुरू की। उत्तर प्रदेश की सरकार ने एल्डर लाइन शुरू किया था ताकि जो होम, जो जिनके पास देखिए शेल्टर नहीं है, जो होमलेस एल्डरली हैं, उनकी मदद की जा सके। वर्ल्ड का पहला Asian king vulture conservation centre ये इनॉग्रेट कहाँ पे किया गया? उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which of the following state chief minister launched Sashakt Mahila Rin Yojana scheme? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सशक्त महिला ऋण योजना जो है शुरू किया है? तो इस योजना को शुरू किया है हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने। ये महिलाओं को देखिए उनके एंटरप्रेन्योरियल जो ड्रीम्स हैं, मतलब अगर कोई अपना खुद का काम करना चाहती है, उनके अगर ड्रीम है तो उन्हें परस्यू करने में उन्हें लो, लोन जो है वो ये प्रोवाइड करेगा कि भाई आप अपने ड्रीम्स को कंप्लीट कर सकते हैं, उसके लिए आपको लोन हम प्रोवाइड करेंगे। और दिन प्रतिदिन के जो भी उनकी ज़रूरतें हैं, उनकी फैमिली की अपलिफ्टमेंट के लिए उनको लोन प्रोवाइड किया जाएगा इस स्कीम के तहत।
हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं सो कैपिटल यहाँ की है एक शिमला, दूसरी है धर्मशाला। गवर्नर है शिव प्रताप शुक्ला, चीफ मिनिस्टर हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू। राज्यसभा सीटें हैं तीन, लोकसभा सीटें हैं चार, असेंबली सीटें sixty eight. Important national parks में है great Himalayan, Pin Valley, Inder Kila, Kheer Ganga national park. अब आते हैं फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड कुछ current affairs न्यूज़ पर। तो चलिए फिर एक क्विक रिवीजन सा कर लेते हैं। हिमाचल प्रदेश की सरकार ने संजीवनी नाम से एक नए प्रोजेक्ट को यहाँ पे शुरू किया था। नेक्स्ट फ्रेंड, हिमाचल प्रदेश सरकार ने हिम डेटा पोर्टल को लॉन्च किया। हिमाचल प्रदेश की सरकार ने फ्रेंच एजेंसी के साथ में एक एमओयू साइन किया था ताकि यहाँ पे जो ड्रिंकिंग वाटर और सैनिटेशन है उसमें इम्प्रूवमेंट लाई जा सके। हिमाचल प्रदेश ने टारगेट रखा है कि ये पहला ग्रीन एनर्जी स्टेट बन जाएगा कब तक? 2025 तक। ठीक है, हिमाचल प्रदेश का जो पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क है इसे कहाँ पे ओपन किया गया? इसे किया गया मंडी डिस्ट्रिक्ट में। हिमाचल प्रदेश जो है वो पहला स्टेट बना था जो कि एलपीजी इनेबल्ड और स्मोक फ्री स्टेट बना था पूरी कंट्री का। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a India's next ambassador to Somalia? Somalia में भारत की देखिए नेक्स्ट एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो कौन अपॉइंट हुई है? नामगिया सी खाम्पा। तो ये अपॉइंट हुई है सोमालिया में इंडिया की नेक्स्ट एम्बेसडर। ये जो है आईएफएस ऑफिसर है 2000 बैच की और इन्होंने 2002 से 2006 और 2013 से 2016 तक ये चाइना में भारत के जो डिप्लोमेटिक मिशन है उसमें इन्होंने दो बार जो है वहाँ पे सर्विस दी है चाइना में और अब ये सोमालिया में इंडिया की नेक्स्ट एम्बेसडर अपॉइंट हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है अगला, who has been appointed as a CEO of Jaguar Land Rover? Jaguar Land Rover के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर है एड्रियन मार्डेल। ये अपॉइंट हुए हैं as a CEO of Jaguar Land Rover. बात करें कुछ और रिसेंट अपॉइंटमेंट्स की तो देखिए अभी यूपी इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन के चेयरमैन बने हैं Arvind Kumar. First women director of IIT जो लीड करेंगी आईआईटी जांजीबार को, कौन अपॉइंट हुई हैं? Preeti Aghalayam. India tobacco company limited के सीएमडी बने Sanjeev Puri. Olympic council of India Asia के प्रेसिडेंट बने हैं कुवैत के Sheikh Talal Fahad Al Ahmad Al Sabah.
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है who has been roped in as a brand ambassador for the ICC World Cup 2023। ICC World Cup 2023 जो है इसके लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो ब्रांड एम्बेसडर जो अपॉइंट हुए हैं शाहरुख खान को अपॉइंट किया गया है। उन्होंने वे देखिए अपनी आइकॉनिक वॉइस ओवर में जो वर्ल्ड कप 2023 का कैंपेन है इट्स टेक वन डे, तो इसके लिए जो है उन, ये जो है वो उन्होंने लॉन्च किया है। और आईसीसी वर्ल्ड कप कब होने वाला है? तो 5 अक्टूबर को ये शुरू हो जाएगा, 19 नवंबर तक चलेगा। और ये कहाँ पे होगा? तो ये इंडिया में ही होगा। ठीक है, तो बॉलीवुड एक्टर शाहरुख खान को अपॉइंट किया है brand ambassador of ICC World Cup 2023 का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है which cricketer has surpassed South Africa's Jacques Kallis to become the fifth highest run scorer in international cricket. तो इंटरनेशनल क्रिकेट में दक्षिण अफ्रीका के जैक कालिस को पछाड़ कर पांचवें सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन से बन गए हैं? तो फिफ्थ प्लेस पे अब आ गए हैं विराट कोहली। पहले फिफ्थ प्लेस पे जैक कालिस थे, लेकिन अब उनके स्कोर को पीछे छोड़कर विराट कोहली फिफ्थ पोजीशन पर आ गए हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट की बात हो रही है। ठीक है, पोर्ट ऑफ स्पेन में वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट में जो भारत का दूसरा टेस्ट मैच हो रहा था उसी दौरान जो है कोहली ने ये बढ़त हासिल की है। और इस टाइम कोहली के रन कितने हैं? 25,548 runs in 559 innings of 500 matches. ठीक है, रन नहीं पूछते आप लोगों से कि बताइए कि टोटल उनके रन कितने हो गए, ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा। आपको नाम याद रखना है कि इस टाइम पे फिफ्थ नंबर पे कौन आ गए हैं, विराट कोहली, और किन्हें पीछे छोड़कर आए हैं उनका नाम भी याद रखना, जैक कालिस को। सो, यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे आज के सभी current affairs क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। नाउ टाइम आता है स्टडी जीके के क्वेश्चंस को करने का, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। क्वेश्चन है which of the following diseases are caused due to a virus. इनमें से कौन सी बीमारी है जो वायरस के कारण होती है? तो वायरस के कारण से एबोला, एड्स, सार्स, ये तीनों ही बीमारी होती है, इसलिए यहाँ पे सही आंसर होगा ऑल दी अबव। ये सार्स जो है ना, इसकी फुल फॉर्म याद रखेंगे, सेवर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। ठीक है, तो ये इसकी फुल फॉर्म है। अगला क्वेश्चन देखिए, a mixture of salt, salt and sugar is known as dash. नमक और चीनी का जो मिश्रण है वो क्या कहलाता है? सही आंसर होगा हेट्रोजीनियस मिक्सचर। देखिए एक मिक्सचर जिसमें जो जो दो कंपोनेंट है वो मिक्स नहीं होते एक दूसरे में, इस उस इस तरीके के मिक्सचर को कहा जाता है हेट्रोजीनियस मिक्सचर। तो नमक और चीनी तो आपस में मिक्स नहीं होंगे, लेकिन अगर हम ये कहें कि वाटर और सॉल्ट या वाटर और शुगर के मिश्रण को क्या कहते हैं, तो आप कहेंगे होमोजीनियस मिक्सचर, क्योंकि वो मिक्स हो जाते हैं एक दूसरे में। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है which acid is present in lemon? नींबू में कौन सा अम्ल मौजूद होता है? तो नींबू में जो होता है वो सिट्रिक एसिड होता है। और जो भी देखिए सिट्रस फ्रूट होते हैं, जैसे नींबू तो हो गया, इसके अलावा जैसे ऑरेंजेस हो गए, टोमेटोज हो गए, ग्रेप्स हैं, बेरीज हो गई, इन सभी में सिट्रिक एसिड ही प्रेजेंट होता है। इसको फ्रेंड्स याद रखिएगा। अच्छा, टार्टरिक एसिड की बात करते हैं तो जैसे कि हो गया टर्मरिंड हो गया, एप्पल्स है, ठीक है, इनमें आपका टार्टरिक एसिड प्रेजेंट होता है। चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है during a lunar eclipse the visible red colour is because of dash. जब चंद्रग्रहण होता है, चंद्रग्रहण के दौरान दिखाई देने वाला जो लाल रंग होता है वो किस कारण से होता है? तो वो लाल रंग हमें दिखता है डस्ट इन अर्थ एटमॉस्फेयर। हमारी एटमॉस्फेयर में जो डस्ट है उसके कारण जो है वो हमें रेड सा जो कलर है वो दिखाई देता है आसपास। सो यहाँ हमारे क्वेश्चंस भी कंप्लीट हो गए हैं फ्रेंड्स। नाउ टेस्ट का टाइम आता है। सो आपके लिए दो क्वेश्चन हैं फ्रेंड्स, आप इनके आंसर हमें कमेंट बॉक्स में फ्रेंड्स ज़रूर बताएं। पहला क्वेश्चन है where is NATO summit 2023 held? तो नाटो शिखर सम्मेलन 2023 ये कहाँ पे आयोजित किया गया? और दूसरा क्वेश्चन देखिए, Who has become the twenty fifth director general of Indian Coast Guard? तो इंडियन कोस्ट गार्ड के 25वें महानिदेशक कौन बनी है? तो आप सभी इनके आंसर हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं फ्रेंड्स। इसी के साथ आज का ये सेशन हमारा यहाँ कंप्लीट होता है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप लोगों से फिर मुलाकात होगी अगली इंपॉर्टेंट क्लास में। Thank you so much for watching this video.